नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है live cities. देखिए, बिहार की सियासत इस वक्त काफ़ी गर्म है और अब ये कहना गलत नहीं होगा कि अब बीजेपी भी CM Nitish Kumar के हाँ में हाँ मिला रही है। आपको बता दें कि बीजेपी ने एक दो नहीं बल्कि ऐसे कई सारे संकेत भी दे दिए हैं, जिसके बाद ये कहना कतई गलत नहीं होगा कि अब बीजेपी CM Nitish Kumar को मनाने में लग गई है। अगर आप भी ये सुनकर हैरान हो गए हैं तो फिर ये वीडियो आपके लिए है। तो आज हम इसी मुद्दे पर सीधी बातचीत करेंगे सीनियर जर्नलिस्ट रवि उपाध्याय जी से। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बात करने के लिए।
जी, आपका भी शुक्रिया जी।
जी, जैसा कि मैंने शुरू में ही कहा, हमारे अब व्यूअर्स भी जानना चाह रहे होंगे रवि उपाध्याय जी कि बीजेपी ने अब एक दो नहीं बल्कि कई ऐसे संकेत दे दिए हैं जिसके बाद ये कहना गलत नहीं होगा कि अब बीजेपी भी CM Nitish Kumar की हाँ में हाँ मिला रही है। कौन-कौन से हैं वो संकेत?
देखिए, निश्चित रूप से बीजेपी अभी लाख जो है सो राम मंदिर का, अयोध्या का जो मैजिक और बड़ा शो, मेगा शो करने की तैयारी में हो, लेकिन जब चुनाव के लहजे पर आप देखिएगा तो वो कहीं ना कहीं नीतीश कुमार के सामने वह थोड़ा सा बैकफुट पे रह रही है।
हम्म हम्म रह रही है, बिल्कुल।
बिहार में, बिहार के मामले में एटलीस्ट तो वो चाहती है कि बिहार में भी टेकन फॉर गारंटी हो कि यहाँ से भी हम मैक्सिमम सीट निकाल लें।
जी जी जी। हम्म बिल्कुल, क्योंकि उस सर्वे के बाद से एनडीए को तो झटका लग गया था बिहार में।
बिल्कुल वही हम कह रहे हैं।
जी।
तो वो उसके बाद से आप देखिए किस तरह से जैसे जैसे नीतीश कुमार का जो डायरेक्शन हो रहा है या नीतीश कुमार जिस तरह से चाह रहे हैं उधर झुकाव भारतीय जनता पार्टी का या केंद्रीय नेतृत्व भारतीय जनता पार्टी का होता हुआ दिखाई पड़ रहा है।
हम्म
उसके कई सारे एग्जाम्पल हैं जो हम बताना भी चाह रहे हैं।
हम्म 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 जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
वो अभी ताज़ा तो दो तीन है, जैसे दरभंगा एम्स, दरभंगा एम्स के का वो जो एनओसी जो गवर्नमेंट, बिहार गवर्नमेंट ने से जो मिला था, वो उस पर अब काम होता हुआ दिखाई पड़ेगा, क्योंकि अब बिल्कुल, क्योंकि हरी झंड,
जी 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 हम्म दिखाई पड़ेगा। जी, मतलब अब एम्स उसी जमीन पर बनेगा जो बिहार सरकार ने अलॉट की थी।
जी हाँ, दरभंगा में जो शोभन बाईपास है उसी ज़मीन पर जिसको पहले कहा जाता था कि वाटर लॉगिंग है, ये है, खा हाँ नहीं बन सकता है, कितना उसके अंदर में पानी निकलेगा, कैसे उसको निकाला जाएगा पानी, तो कई सारी तरह की बात, आपत्तियां गिनाई जा रही थी और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अड़े हुए थे कि जब कि जब बनेगा एम्स तो शोभन में ही बनेगा, क्योंकि वह बहुत अच्छा कनेक्टिविटी है गांव से और बाहर से लोग भी उससे जुड़ सकते हैं।
जी बिल्कुल, खाई है, नहीं बन सकता है। जी हम्म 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 अड़े हुए थे। जी वहीं पे बनेगा। जी हम्म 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 हम्म
तो कई सारी उपलब्धियां और कई सारी बात नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बिहार ने उसके लिए गिनाया था और वो अड़े हुए थे।
हम्म जी जी
हमको याद है कि बिहार विधानमंडल के सत्र के दौरान उन्होंने इस पर कहा भी था कि नहीं, वो शोभन में ही बनेगा, बहुत बड़ा लंबा सारा जमीन है, वहाँ बनने से कई माने कई जिलों को माने उससे लाभ फायदा होगा, not only in Darbhanga, Muzaffarpur, जो समस्तीपुर, तमाम तरह की बात उन्होंने कही थी और उस पर वो अड़े हुए थे।
हम्म हम्म फायदा होगा। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। हम्म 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 हम्म
और एक चीज़ और है सबसे मज़ेदार और इंटरेस्टिंग, पिछले दिनों जब अमित शाह आए थे तो वो उन्होंने कहा भी था कि दरभंगा में एम्स तो बन गया है, माने काम शुरू हो गया, ये सबको लोग बिल्कुल बिल्कुल।
जी जी बिल्कुल हम्म हम्म। जी, याद है, याद है। जी जी जी। याद होगा, वो स्पीच याद होगी, जी।
तो यह उस पर बहुत भद भी पिटी थी अमित शाह की कि अभी कुछ नहीं हुआ ये वो और माने खैर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी। और कई वीडियोस भी वायरल हुए थे जो लोग वहां पर खड़े होकर बोल रहे थे कि एम्स है यहाँ पर।
हाँ हाँ देख लीजिए। तो माने यह बात हम लोगों को याद भी करा करा दिए और वही शोभन के लिए अब जो है सो मंजूरी मिल गई।
जी बिल्कुल बिल्कुल, जी जी जी। मंजूरी मिल गई है।
अब जो है सो बिहार सरकार ने तो पहले पहला संकेत हुआ।
जी। तो ये तो पहला संकेत हो गया।
उसके बाद से एक Patna के पास एक जो दीघा सोनपुर सिक्स लेन जो है, जो अपने आप में एक बहुत बड़ा होगा, ये बहुत बड़ा होगा, सिक्स लेन पर आवाजाही होगा तो यह भी देखने वाली चीज़ होगी और दर्शनीय स्थल भी होगा ये।
जी जी। हम्म। जी। बहुत बड़ा, बिल्कुल। हम्म। हम्म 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 हम्म। बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा।
ये तो सिक्स लेन में सुविधा के हिसाब से आवागमन के लिए तो बहुत बेहतर होगा, कनेक्टिविटी तो मिलेगी ही, लेकिन यह दर्शनीय स्थल भी होगा, उसके लिए भी मिल गई है मंजूरी, बड़ी बात है।
जी। जी जी। उसके लिए भी मंजूरी मिल गई। जी, ये बड़ी बात है।
और ये करोड़ों का ये माने लागत से ये पुल बनेगा इसमें, तो ये हम लोगों के लिए, बिहार के वासियों के लिए एक बहुत बड़ा तोहफा भी है।
जी। बिल्कुल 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 बिल्कुल।
हाँ, खुशखबरी है, बिल्कुल बिल्कुल जी।
खुशखबरी है, खुशखबरी है, जी। तो ये तो दूसरा संकेत हो गया। अब एक और संकेत आप बता रहे थे।
एक और संकेत है वो आ, वो इसको तो लोग कहता है कि नहीं होगा, नीति आयोग है, फलना है, ये
जी। जी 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 जी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कई विशेष पैकेज दिया है, तो उससे बाद विशेष राज्य के दर्जे की बात हो रही है जी, जो कि असंभव सा प्रतीत होता था, अब संभव सा लगता था
हम्म हम्म हम्म। जी। अच्छा, जी। बिल्कुल चर्चा है कि कमेटी का गठन हो सकता है।
जी। बिल्कुल वही हम कह रहे हैं।
जी।
तो जब विशेष राज्य की बात जब होती थी तो लोग कहते थे कैसे विशेष राज्य का दर्जा मिलेगा।
बिल्कुल, आप विशेष पैकेज ले लीजिए, लेकिन विशेष राज्य का दर्जा तो भूल जाइए।
सुशील मोदी जो उप मुख्यमंत्री बिहार जो पहले थे, अब राज्यसभा सांसद है, वह तो हंसी उड़ाते थे।
जी। हम्म हम्म। बिल्कुल।
और ये वही नहीं, भारतीय जनता पार्टी के कई ऐसे तमाम दिग्गज नेता लोग कहते थे कि अरे यहाँ विशेष पैकेज तो कई एक करोड़ का मिल चुका है, गाहे बेगाहे नरेंद्र मोदी यहाँ प्रधानमंत्री जो है सो देते रहते हैं, बिहार पर विशेष ध्यान है, लेकिन विशेष राज्य का दर्जा नहीं दिले मिलेगा, इसके लिए कुछ नॉर्म्स है, कुछ नीति है, कुछ पॉलिसी होती है, और ये नहीं होगा।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी। बिल्कुल बिल्कुल। जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल, लगातार लगातार ये बातें कही जाती जी।
लेकिन अब देखिए उसके लिए हाँ चर्चाएं बहुत, कमेटी बन सकती है और कमेटी का गठन की ओर कवायद चल रही है कि वो कैसे किस तरह से कमेटी बना करके, अब हो सकता है कि यह आईवास हो, यह भी हो सकता है कि चुनाव नज़दीक है तो भाई देखिए हमने कमेटी बना दिया, कमेटी बना दिया और देखिए वो ढाक के तीन पाँच कुछ हुआ नहीं, यह भी हो सकता है।
सुनने में आ रहा है, चर्चाएं बहुत हैं कि कमेटी बन सकती है। जी जी जी। चल रही है, बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म हम्म हम्म। ये भी हो सकता है, बिल्कुल। बिल्कुल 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 बिल्कुल। जी जी जी, ये भी हो सकता है।
लेकिन खैर एक खेल तो हुआ,
बिल्कुल, और संभावनाओं से इनकार नहीं किया जा सकता है राजनीति में।
हाँ इनकार नहीं कर।
तो हम इसे क्या ऐसे देखें कि अब केंद्र नेतृत्व CM Nitish Kumar को मनाने में लग गई है?
देखिए निश्चित रूप से जो सी वोटर का सर्वे आया, जैसा हमने पहले बताया, आपने भी बोला, तो कई दफ़ा हम लोगों ने इस पर किया है, तो उसके बाद से कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व कह लीजिए, भारत नरेंद्र मोदी कह लीजिए या थिंक टैंक कह लीजिए, वो लोग इस विषय पर सोच रहे हैं कि अगर माइनस नीतीश हम जो है सो बिहार में अचीव नहीं कर सकेंगे 40 का 40, यह उसके लिए बहुत बड़ा है।
जी बिल्कुल, हमने चर्चा की है इस पर। हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। नहीं एग्जिस्ट कर पाएंगे। जी जी जी। बिल्कुल।
और इसके लिए तमाम तरह से देखा भी जा रहा है किस तरह से तोड़ जोड़ और ये उठा पटक, ये भूचाल सा बिहार की राजनीति में मचा हुआ है, यह किसी से छिपा हुआ नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, छुपा हुआ नहीं है। जी।
और नीतीश कुमार कहीं ना कहीं प्रेशर पॉलिटिक्स भी कर रहे हैं।
कर रहे हैं। जी।
अगर इधर नहीं तो उधर, उधर नहीं तो उधर, यह अंदर खाने में दिखाई भी पड़ रहा है।
जी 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 जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो उसी का नतीजा है कि यह सब प्रेशर पॉलिटिक्स का ही नतीजा है। जो जो हम लोगों ने तीन चीज़ गिनाया, शोभन में एम्स, सिक्स लेन पुल, विशेष राज्य के लिए कमेटी गठन की जो चर्चा, तो यह सब जो है सो कहीं ना कहीं यह नीतीश निश्चित रूप से दिखाई पड़ता है कि नीतीश कुमार का यह प्रेशर पॉलिटिक्स कहीं ना कहीं काम करता हुआ दिखाई पड़ रहा है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल। जी जी। जी। दिखाता है। जी। बिल्कुल बिल्कुल। दिखाई दे रहा है। अच्छा, हम ये भी आपसे जानना चाहते हैं कि पीएम मोदी भी बिहार आ रहे हैं और कहा जा रहा है कि 13 जनवरी यही वो तारीख होगी जब पीएम मोदी का आगमन बिहार में होगा। देखिए, ये वो तारीख होगी जब खरमास खत्म होने ही वाला होगा, तो ऐसे में पीएम मोदी का बिहार आना खुद में बड़ी बात कह रहा है। तो क्या पीएम मोदी के बिहार आते ही कोई बड़ा खेल तो नहीं हो जाएगा?
देखिए, चूड़ा दही के पहले जैसा हम लोग बार बार कह रहे थे कि कुछ न कुछ चूड़ा दही के बाद, तो यह जो है सो एक भूमिका तैयार हो रही है।
जी जी। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
पीएम मोदी के आने का मतलब होगा कि कई बड़े नेता या जो भी होगा वो कांटेक्ट में होंगे और वो इसको, इसे इनकार नहीं किया जा सकता है कि प्रधानमंत्री तो है ही हैं, लेकिन वो किसी दल के वो शीर्ष नेता भी हैं।
जी। जी। हम्म हम्म।
तो यह वो उनकी जो चाहत है, उनकी जो इच्छा है, उनके पार्टी की जो इच्छा है, तो उनके लिए वह तैयारी हो रही है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म।
और ये बात और देखिए, 22 तारीख को वहाँ मेगा शो होने वाला है अयोध्या में, प्राण प्रतिष्ठा समारोह, जिसके लिए पूरे देश भर में अक्षत बांटा जा रहा है, न्योता दिया जा रहा है, लोगों के आने के लिए हर तरह की, यहाँ देखिए लव कुश यात्रा निकाल दिया गया भारतीय जनता पार्टी की ओर से।
हम्म हम्म। बिल्कुल, प्राण प्रतिष्ठा समारोह। समारोह, जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जी। हम्म हम्म। जी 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 जी।
यह तमाम तरह की कवायतें हो रही है।
जी।
तब यह कहीं ना कहीं कुछ तो दर्शाता जरूर, दिखाता जरूर है कि अंदर खाने में कुछ है, बाहर में कुछ है, जाने अंदर खाने में तो कुछ जरूर बहुत कुछ है, यह सब दिखाई पड़ता है।
हम्म हम्म हम्म। कुछ है। अंदर खाने में तो बहुत कुछ है, बहुत कुछ है जी।
जी
तो क्या हम इसे ऐसे भी देख सकते हैं रवि उपाध्याय जी कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के दोनों हाथ में लड्डू है? मतलब एक तरफ आरजेडी वाले मनाने की कोशिश करते हैं, तेजस्वी यादव सीएम आवास पहुंचते हैं, कहा जाता है कि अब आरजेडी ने सरेंडर कर दिया है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सामने। वहीं दूसरी ओर हमने ये भी देखा कि अब बीजेपी वाले भी संकेत पर संकेत दे रहे हैं कि हम राजी हैं, आप जो कह रहे हैं। यानी कि क्या लगता है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का फैसला किसके पक्ष में होगा?
देखिए, सब लोग ये है कि आ, किस तरह से टोन और ट्यून भारतीय जनता पार्टी का बदला हुआ है नीतीश कुमार को लेकर के, एटलीस्ट वो जहां एग्रेसिव भारतीय जनता पार्टी तेजस्वी प्रसाद, आरजेडी, लालू प्रसाद पर है, वो उस कदर वह नीतीश कुमार पर या उनकी पार्टी पर नहीं है।
जी। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल जी। और अगर आप टोन और ट्यून की बात कर रहे हैं तो इधर भी देखना होगा कि जेडीयू वालों का भी टोन एंड ट्यून दोनों ही बदला बदला दिख रहा है आजकल, दोनों का ही एक दूसरे के लिए जी
वही वही दोनों का ही दोनों का ही दोनों का ही बदला हुआ है, तो एक दूसरे के लिए तो यह कहीं ना कहीं कुछ न कुछ तो बात है, तभी यह कुछ हो रहा है।
बात है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
और देखिए एक चीज़ हम मैं आपको समरीन और बताना चाहेंगे, तेरह तारीख को प्रधानमंत्री के आने की बात हो रही है, और उससे ठीक पहले ग्यारह बारह को चुनाव देश के जो निर्वाचन आयुक्त हैं, जो वो तमाम राज्यों के सीईओ जो मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी हैं, उनसे बात कर रहे हैं, बात करेंगे।
जी। आ, बिल्कुल। जी। हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी जी जी। जी। बिल्कुल।
तो वो किस लिए बात करेंगे, क्या बात होगी, यह भी समझने वाली बात है।
हम्म। ये भी समझने वाली बात है।
चुनाव आयोग अगर यदि हर राज्यों के, देश भर के राज्यों से वह बात करेगा तो वो किस लिहाज में किस लिए बात करेगा, वो चुनाव की तैयारी से संबंधित उससे रिलेटेड ही बात होगी, उससे इतर कोई बात नहीं होगा।
जी। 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 बिल्कुल। जी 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 जी। कोई बात नहीं होगी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो यह बात भी एकदम तय माना जा रहा है कि कुछ न कुछ वो संकेत होगा।
हम्म हम्म।
और
मतलब कि चुनाव की दस्तक सुनाई देने लगी है,
चुनाव की दस्तक एकदम एकदम चुनाव की दस्तक तो अब है, दरवाजे पर खड़ी है। किसी दिन अब 22 तारीख के बाद जब भी जैसे भी हो जाए, और इस बीच में आप देखिएगा नीतीश कुमार किस तरह से पश्चिम बंगाल भी जा रहे हैं 17 तारीख को, यह भी हम बता,
दरवाजे पर खड़ी है। जी जी जी। हम्म हम्म। बिल्कुल जा रहे हैं। और किसके न्योते पर जा रहे हैं? लेफ्ट पार्टी के न्योते पर।
वाम दलों के न्योते पे जा रहे हैं। और ज्योति बसु जो नाक नाकों का दम कह लीजिए, जो ममता बनर्जी जिसके खिलाफ उभर करके आई, उनके उनके उस कार्यक्रम में, उनके आदर में, उनके सम्मान में कार्यक्रम वहाँ रखा गया है।
जी जी। हम्म हम्म हम्म। जी जी जी। उनके आदर में जा रहे हैं। जी जी जी।
तो वो बंगाल, पश्चिम बंगाल कलकत्ता जा रहे।
मतलब वहां जाकर ममता बनर्जी को भी बड़ा मैसेज देने की कोशिश।
बड़ा मैसेज कि भाई आप खड़गे के लिए आपने किया तो अब देखिए हम भी यहाँ आकर खड़खड़ाने के लिए आ गए हैं।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये जो चूड़ा दही की बात, हाँ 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 खड़खड़ाने के लिए आ गए हैं, तो वो वहाँ पर भी खड़खड़ाने जाएंगे।
खड़खड़ाने के लिए आ गए हैं। जी।
और देखिए चूड़ा दही की बात
हम्म हम्म हम्म। मतलब कि बदला ले लिया मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ममता बनर्जी से।
एकदम वही तो दिखा, वही दिखाई पड़ रहा है।
जी, भूलते नहीं हैं मुख्यमंत्री जी।
और और हम लोग जो कह रहे हैं कि मकर संक्रांति, तो निश्चित रूप से मकर संक्रांति के आसपास या उसके इधर वो एक बड़ा क्रांति आपको दिखाई पड़ेगा।
जी जी जी।
मकर संक्रांति, हाँ क्रांति, बिल्कुल बिल्कुल, ये तो कह रहा है और दिखाई भी पड़ रहा है।
दिखाई पड़ेगी। आपका तजुर्बा भी ये बात कह रहा है। जी, दिखाई भी पड़ रहा है।
जितनी बात को हम लोग अभी कई सारी बातें हैं, जब हम लोग बोलेंगे तो ये घंटों इस बात को हम लोग एक एक परत दर परत खुलता चला जाएगा, तो हम नहीं चाह रहे हैं उसको, हाँ वक्त का तकाजा भी है, इसलिए हम
जी। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी जी जी। कि वक्त का तकाजा भी है हमारे पास। जी। अच्छा, एक आखिरी सवाल है मेरा आपसे कि जिस तरह से हम लोग लगातार देख रहे हैं, अगर हम बात पिछली बार की करें तो जब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आरजेडी से अलग हुए थे तो उन्होंने साफ कहा था कि मुख्यमंत्री करप्शन से कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। मतलब हमने अक्सर देखा है ट्रिपल सी, करप्शन हो गया, कम्युनलिज्म हो गया, क्राइम हो गया, कि हम कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करते।
ट्रिपल सी, ट्रिपल सी हो गया, क्राइम हो गया।
यानी कि जब भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पलटी मारते हैं या कोई बड़ा फैसला लेते हैं तो हमेशा एक मुद्दा होता है जिसकी वजह से वो फैसला ले पाते हैं, आसानी हो जाती है फैसला लेने में। अभी भी कहा जा रहा है कि अब जेडीयू और कांग्रेस के बीच नाराजगी साफ दिख रही है। संजय झा का बयान भी हमने देखा जब उन्होंने साफ कहा कि कांग्रेस वाले आरजेडी को बता दें और हम आरजेडी से पूछ लेंगे। उसके बाद विजय चौधरी का भी गुस्सा दिखा कि देरी तो कर दी है कांग्रेस ने, यानी कि कांग्रेस से पट नहीं रही है अब जेडीयू की। तो क्या इस बार अलग, अलग होते हैं मुख्यमंत्री तो यही मुद्दा तो नहीं बन जाएगा?
देखिए देखिए निश्चित रूप से जिस तरह से अब इसको लोग कह रहा है कि प्रधान, प्रधानमंत्री पद के लिए या कोई संयोजक बनने के लिए नीतीश कुमार ने कोई एप्लीकेशन दिया था, यह बात बराबर जदयू की ओर से कहा जा रहा है।
सीट शेयरिंग बड़ा मुद्दा। हम्म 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 जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऐसे में उन लोगों को बड़ा गुस्सा हो रहा है इस बात पे, तो स्वाभाविक कोई एप्लीकेशन दिया नहीं था, बात भी सही एप्लीकेशन नहीं दिया था, लेकिन कहीं ना कहीं नीतीश कुमार को लग भी रहा है कि हम उसके कैप्टनसी में हम नहीं खेलेंगे, हमारे कैप्टनसी में आप खेलिए, आपके कैप्टनसी में नहीं।
हाँ, कि कोई एप्लीकेशन थोड़ी दिया था। जी जी। हम्म। हम्म हम्म बिल्कुल, हम आपके अंडर नहीं खेलेंगे, हम तो सूत्रधार हैं।
हाँ हाँ, वो वो वही वो हम सूत्रधार हैं, तो वह कहीं ना कहीं देखिए अंदर में तो खीज है, अंदर में तो कहीं ना कहीं वो है, तलखी है।
जी, खींच है बिल्कुल। हम्म, अब तो दिख भी रही है ना, अब तो दिख भी रही है, दो बयान बैक टू बैक।
अब इसको वही दिख भी रही है, वही हम कह रहे हैं कि दो बयान बैक टू बैक।
जी
तो अब मकर संक्रांति के बाद जो क्रांति की बात हम कर रहे हैं, तो वह कुछ हाँ देखने वाली बात है, निश्चित रूप से, निश्चित रूप से।
जी, जो क्रांति की बात आप कर रहे हैं, देखने वाली बात होगी, कुछ ना कुछ तो होगा निश्चित तौर पे। तो सुना आपने क्या कुछ बताया है रवि उपाध्याय जी ने। देखिए तफसील से हम लोगों ने एक बार फिर से चर्चा की है कि आखिर बिहार में क्या होने वाला है और क्या वाकई में मकर संक्रांति के बाद बिहार में कोई क्रांति होगी। तो हमने आपको भी बताया है, ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।